नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Blood Pressure जो है वो क्या होता है। तो Blood Pressure के बारे में जानेंगे। जैसा कि इसके अंदर दो टर्म हमने यहाँ पर यूज की हैं, एक तो है ब्लड और एक है प्रेशर। यानी कि जो ह्यूमन बॉडी है उसके अंदर जो ब्लड वेन्स के थ्रू, आर्टरीज के थ्रू चलता है, उसका प्रेशर हमें देखना है। तो प्रेशर हमारा क्या होता है, प्रेशर को अगर हम देखें वो होता है फोर्स बाय एरिया, ये इसका फॉर्मूला होता है। यानी कि कितना जो फोर्स है वो एरिया पे लग रहा है। इसी तरह से जो ह्यूमन अगर सर्कुलेटरी सिस्टम देखें ह्यूमन बॉडी के अंदर, तो आर्टरीज और वेन्स होती हैं। तो आर्टरीज के ऊपर कितना जो फोर्स है वो लग रहा है जब ब्लड फ्लो कर रहा है, तो उसको हमें मापना होता है। तो एक बार ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम को देख लेते हैं। हमारे बॉडी के अंदर जो पंप का काम करता है ब्लड को पंप करने का, तो वो कौन सा पार्ट है, वो कौन सा ऑर्गन है, वो हार्ट है। यानी कि जो हमारा दिल है वो एक पंप की तरह काम करता है और पूरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन रिच ब्लड को भेजता है, और उससे क्या है, डिफरेंट सेल्स को, डिफरेंट पार्ट्स को एनर्जी मिलती है काम करने के लिए। तो इस तरह से सर्कुलेटरी सिस्टम एक ओवरव्यू हम देख लेते हैं। ये पहले लेक्चर में भी हमने देखा था जिसके अंदर हमने हार्ट अटैक की बात की थी, तो वो भी आप हमारा लेक्चर देख सकते हैं कि हार्ट अटैक क्यों होता है, क्या रीजन उसका हो सकता है, बर्नौली प्रिंसिपल से हमने समझा था। तो हार्ट क्या है, ब्लड को पंप करेगा। अब यहाँ पर ये जो होती है ये हमारी आर्टरी होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, आर्टरीज बोलते हैं, और ये हमारी वेन्स होती हैं। तो ये हो गई हमारी वेन्स, ये है वेन्स और ये है आर्टरीज। तो ये हमारे पास जो है हमारी बॉडी के अंदर होती हैं। आर्टरीज थिक वाल की बनी होती हैं और हायर प्रेशर रहता है इसके अंदर ब्लड का, और वेन्स जो हैं वो वापस जो है हार्ट की तरफ लेकर जाती हैं ब्लड को। जब ब्लड हर एक पार्ट से वेस्ट या कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको इकट्ठा करता है तो वापस हार्ट के पास जाता है, और यहाँ जो हार्ट है वो लंग्स से कनेक्टेड होता है। तो यहाँ पे लंग्स होती हैं, लंग्स के थ्रू जो है हम फ्रेश ऑक्सीजन जो लेते हैं या कहें कि ऑक्सीजन रिच हवा अंदर लेते हैं, फिर ऑक्सीजन जो है हमारे हार्ट तक जाती है। अब यहाँ पर ये टुवार्ड्स द हार्ट जा रही है, यानी कि ये जो है हमारी वेन्स होती है। और इसी तरह से यहाँ से जो है वेस्ट जो हमारा होता है फिर जो लंग्स पे जाता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड हम जो छोड़ते हैं, तो यहाँ से ये जो होती है हमारी आर्टरी होती है। तो ये ध्यान देना है कि एक तो आर्टरी ये है कि अवे जा रहा है ब्लड हार्ट से, इसी तरह से यहाँ भी अवे, तो आर्टरी है। वेन यानी कि टुवार्ड्स द हार्ट जा रहा है यहाँ से और यहाँ से, तो ये वेन्स है।
तो अब देखिए जब आर्टरीज के अंदर ब्लड फ्लो करता है तो क्या होता है, अब ये जो है फोर्स लगती है आर्टरीज की वाल्स के ऊपर, क्योंकि एक पाइप की तरह है जो आर्टरीज हैं, थिक वाल हैं, और हाई प्रेशर के कारण जो है यहाँ पर जो फोर्स लग रही है आर्टरीज के ऊपर, तो वो चीज जो है हमारा Blood Pressure होता है, वो हम मापते हैं Blood Pressure को। ब्लड जो है हार्ट जब उसको पंप करता है तो आर्टरीज के थ्रू चलता है और वो वेन्स में जाता है। वेन्स के पास वाल्व होते हैं, यानी कि ये इस तरह के वाल्व होते हैं। मान लीजिए इस तरह का एक वाल्व आप ले लीजिए, इस तरह का एक पाइप ले लीजिए, यहाँ पर एक वाल्व है। ये क्या है, हम एक इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। मान लीजिए यहाँ ये वाल्व है, यहाँ से ब्लड ने फ्लो करना स्टार्ट किया और ये जो है इस तरफ जा रहा है, तो ये ओपन हो जाते हैं। लेकिन अगर ये ब्लड वापस फ्लो करने की कोशिश करेगा तो ये क्लोज हो जाते हैं। तो वेन्स के पास इस तरह के वाल्व होते हैं कि जो उसको जो ब्लड है हमारे पीछे की तरफ फ्लो ना करे, तो इसलिए वहां पे वो क्लोज हो जाते हैं, लेकिन जब ब्लड इस तरफ फ्लो करता है तो वो ओपन रहते हैं। तो इस तरह से ये एक मैकेनिज्म पूरा हमारी बॉडी के अंदर रहता है। लेकिन पार्शली जो ब्लड है वो जो है चला जाता है, थो, थोड़ा बहुत चला ही जाता है। जब हमारा पंपिंग एक्शन होता है, जो हमारा हार्ट जब पंपिंग एक्शन करता है, जब हम आ, सांस लेते हैं, या फिर जो हमारी जो मसल्स हैं, स्केलेटन की मसल्स जो हैं, वो जब हम वॉक करते हैं तो वो जो है कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड होती हैं, तो उस समय थोड़ा बहुत जो है पार्शली अगर आप कहें तो ये रिटर्न होता है। वैसे जो वाल्व हैं ये पूरा काम करते हैं कि इनको वापस नहीं आने देते जब हमारी ये पूरी नॉर्मल वर्किंग कंडीशन रहती है। तो अब इसके अंदर देखिए क्या होता है, जैसे कि हमने Blood Pressure को कहा कि ये आर्टरीज के ऊपर फोर्स जो लग रही है तो वो चीज है। अब इसको मापना होता है। अब ये डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में डिफरेंट डिफरेंट होता है। मान लीजिए ये कोई ग्राउंड है, सरफेस है, और आप जो है यहाँ पर खड़े हैं, यानी कि वर्टिकल पोजीशन में हैं। अब यहाँ पर देखिए जो प्रेशर होता है ब्लड का वो अलग अलग जगह अलग अलग होता है। जैसे हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लें इस चीज को, इस फिगर को, ये ब्रेन है, यहाँ पर हार्ट है, इसको हम एच से डिनोट कर देते हैं, और यहाँ पे हमारे पैर हैं, फुट हैं। तो हमने इसको तीन जगह पे डिवाइड कर दिया। अब जो ब्रेन में जो हमारा Blood Pressure होता है, जब हम उसको मापते हैं तो वो लगभग जो है 9.3 किलो पास्कल के लगभग ये होता है। तो Blood Pressure को मापने की हमारे पास दो यूनिट होती हैं, एक किलो पास्कल के अंदर इसको मापा जाता है और एक एम एम ऑफ एच जी मापा जाता है, यानी कि जो मरकरी का लेवल होता है कितने एम एम ऊपर गया उसमें मापा जाता है। तो 9.3 किलो पास्कल का मतलब है ये लगभग जो है 60 से लेकर लगभग अगर आप बात करें ये हमारा 69 तक, 60 से 69 तक, 60 या 69 एम एम ऑफ एच जी लगभग ये होता है इतना। अगर एम एम ऑफ एच जी में मापें, किलो पास्कल में मापें तो 9.3 किलो पास्कल। इसी तरह से अगर हार्ट की बात करें, हार्ट के पास ये लगभग जो है 13.3 किलो पास्कल के लगभग जो है ये प्रेशर रहता है। और अगर हम एम एम ऑफ एच जी में इसको मापें तो लगभग जो है ये 99 के करीब रहता है, 99 M M of H G, M M H G कह दीजिए इसको, इतना रहता है। अब अगर फुट पे मापें तो जो हमारे पैर हैं, अगर हम खड़े हुए हैं तो यहाँ पर ये जो रहता है, यहाँ पर ये हमारा रहता है लगभग 200 एम एम ऑफ एच जी के करीब, 200 एम एम एच जी के करीब रहता है। अगर एम एम एच जी में आप मापते हैं, यानी कि मरकरी का लेवल मापते हैं। वैसे अगर आप इसको देखते हैं तो अगर किलो पास्कल में देखें तो 26.8 किलो पास्कल इतना ये लगभग फीट पे रहता है, फुट पे हमारे पैरों पर जब हम खड़े होते हैं। तो देखिए कितना फर्क है ब्रेन में और हार्ट में और फुट में, यानी कि जैसे जैसे आप नीचे की तरफ आ रहे हैं ऊपर से तो ये प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ है ग्रेविटी उसको अपनी तरफ खींचती है, तो कोई भी चीज़ है तो डेंसिटी हो गई ब्लड की, ग्रेविटी हो गई और हाइट हो गई, इसके ऊपर जो है प्रेशर है वो डिपेंड करता है। जैसे हमने लिक्विड कॉलम की हाइट के कारण से प्रेशर निकाला था पीछे लेक्चर्स के अंदर, तो P equal to rho G H भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो है रो जी एच, यानी कि इनके कारण से, हाइट के कारण से, जो ग्रेविटी के कारण से और डेंसिटी के कारण से यहाँ पर प्रेशर ज्यादा होता है। लेकिन अगर क्या हो, आप जो है लेट जाएं, आप आराम की पोजीशन में हो, आप जब आप लेटते हैं तब इसकी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है, तो तब इसकी जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है लगभग, लगभग की बात कर रहे हैं, लगभग 13.1 किलो पास्कल जो है वो ब्रेन पे रहता है। इसी तरह से हार्ट की बात करें तो लगभग वो 13.3 किलो पास्कल रहता है। और अगर फीट पे बात करें, पैरों पर बात करें तो ये लगभग 13.2 किलो पास्कल रहता है, यानी कि सारी जगह लगभग 13 किलो पास्कल के करीब है ये। और अगर आप एम एम से एच जी में मापें, एम एम एच जी में मापें इसको, तो ये लगभग जो है आप 90 से 98 कह सकते हैं एम एम एच जी रहता है, यानी कि मरकरी के लेवल में मापें तो 90 से 98 एम एम ऑफ एच जी ये लगभग रहता है अलग अलग पर्सन्स में अगर आप मापते हैं। तो यहाँ पे तभी कहा जाता है, अब देखिए ये जो लेवल है एक नॉर्मल सा लेवल होता है, रिलैक्स लेवल होता है, तभी कहा जाता है कि जो अगर हम लेटते हैं, आराम करते हैं तो हमारे हार्ट को ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता, तो ईजिली जो है ब्लड सारी बॉडी के अंदर सर्कुलेट होता रहता है। अगर आप खड़े रहते हैं तो थक जाते हैं, क्योंकि जो पंपिंग एक्शन है हार्ट का, एनर्जी चाहिए हर एक पार्ट को काम करने के लिए, तो वो ज़्यादा कंज्यूम होती है। लेकिन लेटते हैं आपको आराम मिलता है तो एनर्जी भी कम कंज्यूम होती है और आपको जो है एक अच्छा लगता है, एक रिलैक्स फील होता है।
अब जैसे हार्ट हमारा, हमें पता है कि हार्ट के पास पल्स रेट होती है या कहेंगे हार्ट बीट करता है। अब जब ये बीट करता है, एक बार ये एक्सपेंड होता है और एक बार ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी कि एक बार एक्सपेंड और एक बार कॉन्ट्रैक्ट। तो अब जब ये एक बार बीट लेता है तो जो ब्लड का प्रेशर होता है वो मैक्सिमम होता है। जब ये एक्सपेंड हुआ, हम इसको ई लिख लेते हैं, तो जो ब्लड का प्रेशर है वो ज्यादा होता है, क्योंकि एकदम से ये पंप कर रहा है किसी चीज को एकदम से एक्सपेंड होकर। और इसी तरह से जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, इसको सी लिख लेते हैं, तो ब्लड का प्रेशर जो है वो कम हो जाता है। तो यानी कि वो कम ज्यादा इस तरह से चलता है। अब जब पंप करता है हार्ट, तो हार्ट की जो पंपिंग है, जब ये प्रेशर होता है, जो मैक्सिमम प्रेशर की हमने बात की, इसी प्रेशर को हम एक नाम देते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। तो ये जो नाम हम इसको देते हैं सिस्टोलिक प्रेशर का नाम देते हैं। और इसी तरह से जब मिनिमम होता है, यानी कि जो हार्ट रिलीज करता है, तो उसको हम बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर, यानी कि ये जो प्रेशर है ये हमारा होता है डायस्टोलिक प्रेशर। तो इसको हम बोलेंगे डायस्टोलिक प्रेशर। तो सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर हम इसको बोलते हैं। अब जो Blood Pressure है वो इन दोनों का ही रेशियो के रूप में जो है रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी कि systolic pressure by diastolic pressure, यानी कि maximum pressure by minimum pressure, ये चीज आप कह सकते हैं। अब अगर आप नॉर्मल किसी भी पर्सन की बात करें, अगर वो प्रॉपर रेस्ट ले रहा है, रेस्टिंग पोजीशन में है, तो Blood Pressure जो है वो हम लेते हैं 120 बाई 80। 120 बाई 80 एम एम ऑफ एच जी की बात कर रहे हैं यहाँ, किलो पास्कल की बात नहीं कर रहे। अगर किलो पास्कल की आप बात करेंगे तो ये जो है लगभग 16 बाई 11 किलो पास्कल की बात करेंगे आप, यहाँ पे 16 बाई 11 किलो पास्कल की बात करेंगे। एम एम ऑफ एच जी की बात कर रहे हैं तो 120 बाई 80 ये नॉर्मल लेवल होता है, और इससे कम भी जो है मिल जाता है आपको। तो ये जो है नॉर्मल लेवल है एक तरह से, यानी कि हाई में 120 और लो में 80, 80 एम एम ऑफ एच जी अगर मरकरी लेवल दिखाते हैं। और इसको एक बात और ध्यान रखनी है, Blood Pressure को अगर आपसे पूछा जाए और कौन सी टर्म है, टोर, टोर भी इसकी एक यूनिट होती है प्रेशर की, तो उसमें भी मापा जाता है, यानी कि 120 बाई 80 को आप टोर भी बोल सकते हैं, यानी कि एम एम ऑफ एच जी की जगह टोर लिख सकते हैं आप। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एक अच्छा क्वेश्चन आता है इंटरव्यूज में पूछा जाता है कि टोर क्या है, किस चीज की यूनिट है, कहां पर इसका यूज किया जाता है, तो Blood Pressure को मापने में इसका यूज किया जाता है। तो जो प्रेशर है अगर इस रेंज में है तो ठीक है किसी भी पर्सन का, लेकिन अगर ये 140 पर पहुंच जाए हाई में और बिलो में जो है 90 पर पहुंच जाए, ये भी हम एम एम ऑफ एच जी की बात कर रहे हैं। और अगर किलो पास्कल के अंदर यही बात करें तो ये लगभग जो होता है हमारा 18 बाई 12 किलो पास्कल पर पहुंच जाए। कोई भी यूनिट आप ले लें, हम वैसे एम एम ऑफ एच जी लेते हैं तो ये किलो पास्कल में हो जाएगा। और ये जो है हमारा ये नॉर्मल के कंडीशन के लिए, ये हमारा जो है हाई कंडीशन के लिए हो गया।
अब चलो चलिए ये भी थोड़ा ठीक है, लेकिन अगर ये 180 पर पहुंच जाए जो अपर लेवल है, यानी कि इससे ज़्यादा बढ़ना स्टार्ट कर दे, तो उससे क्या हो जाएगा, ब्लड वैसे तो 140 पर ही जो है मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत रहती है, क्योंकि हाई Blood Pressure जो है काफ़ी हार्मफुल होता है हमारे लिए। ये डैमेज कर सकता है हमारे हार्ट को, किडनी को, बहुत सारे ऑर्गन्स को डैमेज कर सकता है, वेन्स को डैमेज कर सकता है, आर्टरीज को जो है डैमेज कर सकता है, क्योंकि इसमें अंदर से हाई प्रेशर जाता है। अब जो है मेडिकल अटेंशन यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है और प्रॉपर मेडिकल केयर के साथ इसको कम किया जा सकता है। तो ये सारी चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ता है। नॉर्मल इतना है और अगर इससे बढ़ना स्टार्ट हो जाए और 140 से भी ऊपर चला जाए तो बहुत ही जो है मेडिकल अटेंशन आपको चाहिए। तो इसीलिए जो है Blood Pressure को टाइमली जो है आपको जो है डॉक्टर के पास जाकर इसको चेक करवा लेना चाहिए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम किसी भी तरह की लगती है Blood Pressure से रिलेटेड, स्ट्रेस होना या फिर एकदम से आपको गुस्सा आ जाना, इस तरह की चीजें। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, इसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है उसको हम बोलते हैं स्फाइग्मोमैनोमीटर। तो जो इसके लिए जो यूज किया जाता है इसका भी आप नाम याद रखिएगा, तो इसको हम स्फाइग्मोमैनोमीटर नाम देते हैं, स्फाइग्मोमैनोमीटर जो कि इंस्ट्रूमेंट इसके लिए यूज किया जाता है। तो ये भी इंस्ट्रूमेंट का नाम आप याद रख सकते हैं इसके केस के अंदर कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट Blood Pressure को मापने के लिए यूज किया जाता है। तो ये था हमारा Blood Pressure, उसके बारे में हमने काफ़ी सारी चीज़ें जानी आज। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।